Hello and welcome to gradeup study dot com. तो स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। तो ये आपका एक इंग्लिश का छोटा सा टेस्ट होगा, ठीक है। यहाँ पर आपको 10 क्वेश्चन दिखेंगे और 10 में से आप कितने क्वेश्चन सही कर पाते हो तो ये आपने आज देखना है। क्लियर है? और अगर आप 10 में से 7 क्वेश्चन ठीक कर लेते हो, इसका मतलब है कि आपकी जो हिमाचल प्रदेश पटवारी एग्जाम की तैयारी है यानी कि वो अच्छी चल रही है, ठीक है। सो विदाउट टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और ये रहा आपका पहला question, choose the word most nearly opposite in meaning, ठीक है। यानी कि आपको फैक्ट का ऑपोजिट मीनिंग देखना है, लेकिन वो नियरली होना चाहिए, यानी कि आसपास। क्लियर है? तो आपने क्या करना है कि वीडियो को पॉज करना है, देन आपने आंसर देना है और खुद काउंट करके लास्ट में मुझे आपने कमेंट सेक्शन में बताना है। क्लियर? तो आपके पास क्या वर्ड है? फैक्ट। तो ऑप्शन क्या है? Fiction, imagination, reality and lie. तो देखिए फैक्ट का मतलब होता है ट्रुथ, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखते हुए आपको आंसर चूज करना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा लाई। क्लियर है? और अगर हम बात करें कि इसका सिनोनिम क्या होगा, तो यहां पर जो रियलिटी है ये इसका सिनोनिम है। क्लियर? चलें, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, तो complete the following sentence by using the correct form of verb with the help of options that follow. तो सेंटेंस क्या है? The headmaster dash to speak to you. तो आपके पास ऑप्शन है is wanting, was wanting, were wanting and wants. चलिए देखिए, सबसे पहली बात है कि यहां पर हेडमास्टर, ठीक है, यानी कि एक बंदा है, सिंगुलर है, तो यहां पर वर तो होगा नहीं, ठीक है। तो जो हेडमास्टर है वो उससे बात करना चाहता है, तो चाहता है, चाह रहा है, तो चाह रहा है नहीं होगा, यानी कि चाह रहा है ये नहीं होगा, यानी कि वांटिंग तो हो ही नहीं सकता। ये चला गया, ये भी चला गया, तो बचा क्या? वांट्स, यानी कि option number D is the correct answer. आगे चलते हैं। Question number 3, he dash for 5 hours. Option है आपके पास has been sleeping, must had been sleeping, was sleeping and had slept. तो देखिए मैंने आपको काफी बार बोला हुआ है कि यहां पर अगर फॉर और सिंस की बात की जाए, फॉर प्लस सिंस की बात की जाए, तो जो आपका सेंटेंस होगा वो परफेक्ट कॉन्टिन्यूस होगा, ठीक है, यानी कि option number A is the correct answer, has been sleeping.
क्लियर है? चलें आगे चलिए। आगे आपके पास क्वेश्चन नंबर फोर एंड फाइव। तो यहां पर आपको क्या करना है कि सेंटेंस को इंप्रूव करना है, ठीक है। जो अंडरलाइन वाला पार्ट है इसको आपने इंप्रूव करना है। तो क्या लिखा हुआ है, I shall have much pleasure in accepting your kind invitation to dinner. तो यहां पर आपने इस चीज को रिप्लेस करना है इन दिए गए ऑप्शंस में से, ठीक है। तो देखिए लगाइए, देखिए यहां पर जो सेंस बन रही है वो ये बन रही है कि ये बोल रहा है, ये वाला पर्सन ये बोल रहा है कि जो मुझे आपने इनविटेशन दिया है आज डिनर के लिए, मुझे उस इनविटेशन को एक्सेप्ट करने में काफी खुशी हो रही है, काफी खुशी हो रही है। क्लियर है? तो देखो यहां पर कांट तो होगा नहीं, क्योंकि उसको खुशी हो रही है, मतलब उसको खुशी हो रही है, ऐसा नहीं है कि उसको इनविटेशन को एक्सेप्ट करने में खुशी नहीं हो रही, ठीक है, खुशी हो रही है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका गलत है। उसके बाद I am having much pleasure, देखो सबसे पहली बात है कि यहां पर हैविंग नहीं आएगा। क्यों? इसके पीछे का रीजन है, उसको खुशी हो रही है लेकिन यहां पर हैविंग नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि यहां पर जो मेन वर्ब है प्लेजर, ठीक है, तो ये है आपकी मेन वर्ब, और जो हैविंग लिखा हुआ है तो जो आईएनजी है ना सर, ये आईएनजी हमेशा मेन वर्ब के साथ ही लगता है, मेन वर्ब के साथ ही लगता है। तो यहां पर हैव के साथ आईएनजी लगेगा नहीं, क्योंकि ये हेल्पिंग वर्ब है, ठीक है, ये आपकी हेल्पिंग वर्ब है, तो इसके साथ कभी भी ये तो होगा नहीं, हैविंग नहीं लगेगा, क्योंकि जो आईएनजी है ये हमेशा मेन वर्ब के साथ लगती है। क्लियर है? तो ये भी आपका चला गया, ये भी चला गया, और यहां पर मे नहीं होगा, ये भी चला गया। तो option number D is the correct answer. Clear? चलें आगे, चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव है, no sooner did the police arrived than the robbers made good their escape. तो ऑप्शन है आपके पास a sooner when the police arrived, no sooner did the police arrive, no sooner the police arrived, no sooner had the police arrived. अब देखिए यहां पर आपको एक रूल याद रखना है। रूल ये है कि अगर कोई भी सेंटेंस नो सूनर से स्टार्ट हो रहा है तो सबसे पहले आपको देखना है कि उसके आगे दूसरा क्लाउज शुरू होने से पहले आगे टी एच ए एन वाला देन लगा होना चाहिए। देन दो प्रकार के होते हैं, एक ई एन वाला और एक होता है ए एन वाला। तो यहां पर ए एन वाला होना चाहिए, तो जो यहां पर है।
ठीक है, लेकिन यहां पर जो बात है वो ये है कि जिस क्लाउज के साथ नो सुनर लगा होता है उसमें आगे हैड लगना चाहिए, यानी कि पास्ट परफेक्ट टेंस आपका बनना चाहिए। तो यहां पर डिड लिखा हुआ है तो यहां पर डिड नहीं होगा, क्या होगा, हैड होगा। तो हैड कहां पे है? Option number D is the correct answer. Clear? चलिए आगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स। अच्छा जी, एडीएम है यहां पर, तो क्या लिखा हुआ है, बाय फिट्स एंड स्टार्ट। तो ये एक बड़ा ही कॉमन एडीएम है, काफी बार एग्जाम में देखा जा चुका है। तो आपके पास ऑप्शन है इरेगुलरली, सक्सेसफुली, इनकम्प्लीटली या फिर सडनली। तो देखिए इसका जो आंसर है वो होगा इरेगुलरली। क्लियर? चले आगे, आगे है आपके पास, देखिए question number seven, in the following sentence out of the given alternatives choose the one which best expresses the meaning of the underlined word. तो इनमें से आपको देखना है कि इनमें से कौन सा वर्ड इसका जो मीनिंग है वो डिफाइन कर रहा है। ठीक है, तो क्या लिखा हुआ है, his perform in the office is quite superficial. तो सबसे पहले हम देखते हैं कि सुपरफिशियल का मतलब क्या होता है। सुपरफिशियल का मतलब होता है सतही, यानी कि जमीन से जुड़ा हुआ। ठीक है, अब देखो अगर मैं बोलूं कि सुपरफिशियल, सुपरफिशियल मैन, यानी कि ऐसा पर्सन जो कि जमीन के साथ जुड़ा हुआ है। ठीक है, अगर मैं लिखूं सुपरफिशियल वर्क, यानी कि वो जो काम कर रहा है वो जमीन से जुड़ा हुआ कर रहा है, यानी कि एग्रीकल्चर, खेतीबाड़ी कर रहा है। लेकिन जब परफॉर्म की बात आए, लेकिन जब परफॉर्म की बात आए और कहां पे, ऑफिस में, और वहां पर जो उसकी परफॉर्मेंस है वो क्या है, सतही है, मतलब जमीन से जुड़ी हुई। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब है कि उसकी जो परफॉर्मेंस है वो सही नहीं है, बड़ी ही डाउन है। ठीक है, तो यहां पर जो सुपरफिशियल है ये नेगेटिव साउंड करेगा परफॉर्मेंस के साथ, तो एक्सीलेंट तो होगा नहीं। ठीक है, ये इसका एंटोनियम बन जाएगा, फिर सुपरफिशियल का एंटोनियम बन जाएगा एक्सीलेंट। ठीक है, तो इसका सिनोनियम क्या होगा, शैलो, जो कि बेस्ट मीनिंग यहां पर दे रहा है। क्लियर? चले आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, in the following sentence one part may have an error, choose the one which the error. तो आपके सामने सेंटेंस है, it is high time that we send the answer to this query. ठीक है, तो देखिए कि कहां पर एरर है।
तो देखिए यहां पर आपको एक चीज याद रखनी है कि अगर कोई sentence it is high time से शुरू होता है, ठीक है, अगर कोई sentence it is high time से शुरू होता है तो आपको ध्यान रखना है कि उस क्लाउज का जो टेंस होगा वो सिंपल पास्ट टेंस होना चाहिए, यानी कि यहां पर जो वर्ब हम यूज करेंगे वो सेकंड फॉर्म होनी चाहिए। यहां पर सेंड लिखा हुआ है, सेंड क्या है? वर्ब है, तो सेंड क्या है? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। यहां पर सेंट होना चाहिए था, यानी कि सेकंड फॉर्म होनी चाहिए थी। तो ये भी एक रूल है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी में गड़बड़ी है। क्लियर? चले आगे। Question number 9 and 10। In the following items a word is followed by four explanatory expressions, choose the expression which best describe the word. अच्छा जी, मतलब ये है कि आपको इनमें से चार ऑप्शंस देखने हैं और चारों में से कोई एक जो ऑप्शन है वो इस वर्ड को डिफाइन करेगा। और इस वर्ड के बारे में मैंने आपको पहले बताया था। क्या बताया था? ऑर्थोडॉक्स। ऑर्थोडॉक्स का मतलब होता है, सबसे पहले आप थोड़ा सा देख लीजिएगा अपने एंड से जो आंसर है वो देखिए। ऑप्शन नंबर ए है one who flaunts established opinions, one who has no opinions of one's own, one who holds established opinions, और लास्ट ऑप्शन है one who is self opinionated. ठीक है, तो इन चारों में से कौन सा होगा? चलिए अब देखिए, मैंने आपको बताया था कि ऑर्थोडॉक्स का मतलब होता है परंपरावादी, परंपरावादी। ठीक है, परंपरावादी मतलब मान लेते हैं कि एक टॉपिक है, इस टॉपिक का नाम है कि दूसरी शादी करनी चाहिए या फिर नहीं, सेकंड मैरिज, सेकंड मैरिज। अब पुराने लोगों का ओपिनियन होता है कि दूसरी शादी नहीं करनी चाहिए, शादी हमेशा एक बार ही करनी चाहिए। लेकिन आजकल दूसरी शादी हो रही है, लेकिन अगर कोई ऐसा इंसान जो कि अपना ओपिनियन ना दे बल्कि पुराने ओपिनियंस को माने, पुराने ओपिनियंस को माने, तो उस पर्सन को हम बोल सकते हैं कि ये एक ऑर्थोडॉक्स पर्सन है, यानी कि इसका कोई भी ओपिनियन नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ पुराने ओपिनियन को मानेगा जो कि पहले से चलते आ रहे हैं। ठीक है, तो option number C is the correct answer. तो क्या मतलब बना? One who holds एस्टेब्लिश्ड ओपिनियंस, यानी कि जो ओपिनियंस पहले से बन चुके हैं, पहले से बन चुके हैं, यानी कि जिसकी सोच पुरानी हो, जो पुराने ओपिनियंस को होल्ड करता हो, मानता हो, ठीक है, यानी कि option number C is the correct answer. आगे है आपके पास क्वेश्चन नंबर टेन, तो क्या लिखा हुआ है? एक्सप्लिसिट। तो इन चार दिए गए ऑप्शंस में से आपको एक चूज करना है जो कि इस वर्ड को एक्सप्रेस करता हो। तो देखिए, तो देखिए एक्सप्लिसिट का मतलब होता है, आप बोल सकते हैं मुखर, ठीक है, मुखर। अब मुखर का मतलब क्या होता है? मुखर हम उस पर्सन को बोल सकते हैं जो बिना किसी डर से अपनी बात को रखता हो, यानी कि स्पष्ट बोलता हो, चाहे आगे वाले बंदे को अच्छा लगे चाहे बुरा लगे, लेकिन ये क्या करता हो, स्पष्ट बोलता हो। तो ऐसे पर्सन को हम बोलते हैं एक्सप्लिसिट। अब इसका उल्टा भी होता है, इसका ऑपोजिट मतलब है इंप्लिसिट, यानी कि ऑपोजिट वर्ड। इंप्लिसिट का मतलब होता है कि ऐसा इंसान जो कि अपनी बातों को खुल के न रखता हो, तो उसको हम बोल सकते हैं इंप्लिसिट, ठीक है। तो एक्सप्लिसिट और इंप्लिसिट ये भी आपको याद रखना है। तो यहां पर कौन सा ऑप्शन इसको डिफाइन कर रहा है? तो ऑप्शन नंबर सी क्या लिखा हुआ है? Statement that is absolutely clear, यानी कि जो क्लियर स्टेटमेंट रखता हो, जैसे कि ये रख रहा था, क्लियर है, जो कि क्लियर स्टेटमेंट आपके सामने रखता हो, यानी कि option number C is the correct answer. तो ये आपके सामने है दस क्वेश्चन, आपने मुझे कमेंट करना है कि आपके कितने मार्क्स बने हैं, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप प्रॉपर तरीके से तैयारी करना चाहते हैं किसी भी एग्जाम की, चाहे पटवारी की हो, चाहे पुलिस की हो, चाहे फॉरेस्ट गार्ड की हो, चाहे जेल वार्डर की हो, आप कंप्लीट तैयारी करने के लिए हमारे gradeup study plus course में इनरोल हो सकते हैं। यहां पर धड़ल्ले से आपकी तैयारी करवाई जाएगी, कंप्लीट सिलेबस करवाया जाएगा, ठीक है। और अगर आप सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश की तैयारी करना चाहते हैं, क्योंकि कई बच्चे होते हैं कि उनका बाकी सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग होते हैं लेकिन वो इंग्लिश की वजह से मार खा लेते हैं, तो उसके लिए आप हमारे Gradeup study plus English basic to advance course में जुड़ सकते हैं। यहां पर आपको बेसिक से लेके एडवांस तक इंग्लिश करवाई जाएगी, प्लस यहां पर आपको हमारी एक प्रैक्टिस बुक भी मिलेगी, ठीक है। और छह महीने तक आप लगातार हमारे साथ वोकैब की क्लासेस भी लगाएंगे डेली लाइव, ठीक है। छह महीने तक आपकी क्लासेस चलेंगी वोकैब की, और जो इंग्लिश का ग्रामर है उसकी आपको रिकॉर्डेड वीडियोस मिलेंगी, ठीक है। और साथ में प्रैक्टिस बुक की आपको पीडीएफ मिल जाएगी अगर आप हमारे gradeup study plus course में इनरोल होते हैं इंग्लिश वाले में।
ठीक है। और अगर आप Gradeup Study प्लस कोर्स में, जहां पर आपको कंप्लीट यानी कि सभी सब्जेक्ट की आपको तैयारी करवाई जाएगी, वहां पर आपको तीन बुक्स जो कि कंप्लीमेंट्री डोज होगा उसकी आपको हार्ड बुक आपके घर में पहुंचाई जाएगी at your door step. Clear है? तो अगर आप किसी भी कोर्स में जुड़ना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर आपको हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, रजिस्टर करना है और आपको अपने पसंदीदा कोर्स में जुड़ जाना है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिमाचल।